एक व्यक्ति जो बड़ा परेशान था, बड़ा दुखी था और हमेशा अपने जीवन में आगे बढ़ने के सपने देखा करता था। सपना तो बहुत देखा करता था कि मेरे पास ये हो जाए, वो हो जाए, ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए, लेकिन करने के नाम पर टाइम टाइम फिर केवल सोचना, केवल सपने देखना, केवल ख्वाब देखना, और परिणाम ये आया कि उसे कुछ हासिल नहीं हुआ तो वो और ज़्यादा परेशान हो गया और ज़्यादा दुखी हो गया। तभी उसे पता चला कि उसके गांव में एक संत आए हैं जो चुटकी में समस्याओं का समाधान कर देते हैं। तो वो उनके पास गया और अपनी समस्या रखी। तो संत ने कहा कि कल सुबह आ जाना, मैं तुम्हें तुम्हारी समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा दिला दूंगा। और वो कल व्यक्ति संत के पास पहुंचा और संत उसे अपने साथ लेकर के रवाना हो गए। रवाना होते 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 बीच में एक खेत आया जहां पर बहुत सुंदर फसल लगी हुई थी। तो संत ने उस व्यक्ति से पूछा, ये बताओ कि ये फसल कैसे उगी, ये इतनी अच्छी फसल कैसे आई? तो उस व्यक्ति ने कहा कि पहले जमीन की अच्छी तरह से बुआई की गई होगी, फिर उसके बाद अच्छे बीज बोए गए होंगे, फिर उसकी अच्छी तरह से रखवाली की गई होगी, अच्छी तरह से पानी और खाद डाला गया होगा, समय समय पर उसका ध्यान रखा गया होगा, और इतने पुरुषार्थ और मेहनत के बाद आज ये सुंदर फसल लग कर के आई है। संत मुस्कुराए, फिर उसको आगे लेकर के बढ़ चले और आगे बढ़ते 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 घास का मैदान आया। फिर संत ने पूछा, देखो ये घास कैसे आई, ये घास कैसे उग कर के आई? तो उस व्यक्ति ने कहा कि यहाँ पर कोई बीज बोए नहीं गए, और बीज नहीं बोए गए तो घास तो अपने आप ही आ गई, अपने आप ही घास आ गई। तो संत ने कहा कि तेरी समस्या का एक ही समाधान है, अगर तू अच्छे बीज नहीं बोएगा तो केवल घास ही जीवन में उग करके आएगी, और अच्छे बीज बोएगा और उसकी रखवाली करेगा तो अपने आप जीवन में अच्छी फसल उग करके आ जाएगी। तो हम भी अपने जीवन में अगर आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने जीवन को धन्य करना चाहते हैं, तो जरूरी है उसके लिए अच्छे बीज बोना, और न केवल अच्छे बीज बोना वरन उसकी पूरी सार संभाल करना, तभी हमारे जीवन में खुशियों की फसल सदा लहलहाती हुई आती चली जाएगी। हम साधु संतों के पास जाते हैं तो साधु संत कहते हैं कि अपने जीवन को बदलो, अपने जीवन को बदलो, अपने जीवन को बदलो, लेकिन हम सुन सुन करके ये समझ नहीं पाते हैं कि बदलाव होना कहाँ चाहिए, परिवर्तन होना कहाँ चाहिए, ये बात तो हम समझ नहीं पाते हैं। ध्यान रखिएगा, जीवन को बदलने के लिए मौसम नहीं मन चाहिए। जीवन को बदलने के लिए मौसम नहीं मन चाहिए। साधन तो सभी जुट जाएंगे, केवल संकल्प धन चाहिए, केवल संकल्प धन चाहिए, मन होना चाहिए, मानसिकता होनी चाहिए, तो फिर जीवन में अपने आप ही आगे बढ़ने के रास्ते खुल जाया करते हैं। तो आज मैं जो पहला निवेदन करूंगा वो है कि हमें अपने जीवन में बदलाव लाना है। ऐसा नहीं कि बदलाव लाने की आदत नहीं है, हमारे जीवन में बदलाव लाने की आदत नहीं है, हमारे जीवन में बदला लेने की आदत है। हम दूसरों से बदला तो खूब लेते हैं, अब हमें थोड़ा सा दो कदम और आगे बढ़ना है। बदला लेने की बजाय हमें अपने जीवन में बदलाव लेकर के आना है। बदला लेंगे तो आपका भी नुकसान होगा और सामने वाले का भी नुकसान होगा, लेकिन बदलाव आएगा तो हमारा भी भला हो जाएगा और सामने वाले का भी भला हो जाएगा। तो पहला जो बदलाव हमारे जीवन में आना चाहिए और वो है कि हमें अपने मनोरंजन की बजाय अपने मनोभंजन की ओर ध्यान देना चाहिए। आजकल हर कोई मनोरंजन में मशगूल है, हर कोई मनोरंजन में मशगूल है। तो हमें अपने जीवन में पहला जो बदलाव लाना चाहिए वो है कि एंटरटेनमेंट टू एजुकेशन। क्या है पहला बदलाव? एंटरटेनमेंट टू एजुकेशन, यानी हम मनोरंजन से शिक्षा की ओर बढ़ें। हमने बचपन में अपने बहुत सारे साल शिक्षा के लिए लगाए हैं, लेकिन पढ़ते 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 हमें वो पढ़ाई बहुत बोरिंग, बहुत भारी, बहुत भारी पढ़ाई लगती थी। बड़े भारी मन से हम पढ़ाई करते थे और एग्जाम देते थे और जैसे तैसे करके परीक्षाएं पास करके आगे बढ़ते चले जाते थे। और अगर आज भी कोई एजुकेशन की बात करे तो हमें बड़ा अजीब लगता, अरे इस उम्र में पढ़ाई, इस उम्र में। लेकिन याद रखना चाहिए, जीवन का जब भी निर्माण होता है कभी एंटरटेनमेंट से जीवन का निर्माण नहीं होता है। क्षणिक खुशी तो मिल जाती है, जैसे हमने एक मूवी देखी तीन घंटे की, क्षणिक खुशी तो मिल जाएगी, लेकिन क्या उससे जीवन का निर्माण होगा? हमने एक घंटे का नाटक देखा, उससे क्षणिक खुशी तो मिल जाएगी, लेकिन जीवन का निर्माण होगा? हमने गेम खेला थोड़ी देर के लिए तो रिलीफ मिल जाएगी, लेकिन जीवन का निर्माण होगा? जैसे हमने मोबाइल पर कार्टून या टीवी पर कार्टून देखा तो उससे थोड़ी देर के लिए तो अच्छा लगेगा, लेकिन उससे जीवन का निर्माण नहीं होगा, दिमाग का विकास नहीं होगा। आजकल हमारे बच्चे, पहले तो कहते थे कि बच्चे माँ पर जाते हैं या पिताजी पर जाते हैं या पर दादाजी पर जाते हैं, आजकल बच्चे माँ बाप पर नहीं जाते हैं। आजकल कोई बच्चा तो कार्टून टीवी पर जा रहा है, कोई बच्चा फैशन टीवी पे जा रहा है, कोई बच्चा और किसी टीवी पर जा रहा है। क्यों? क्योंकि बच्चों को वैसा ही माहौल मिल रहा है। उनका एंटरटेनमेंट तो खूब हो रहा है, लेकिन उनकी सही शिक्षा नहीं हो रही है। हम जैसे ही बच्चे होते हैं, हम बच्चों को मोबाइल पकड़ा देते हैं। बच्चों को केवल मोबाइल मत पकड़ाइए, वरन उनके साथ ये भी ध्यान रखिए उनको क्या देखना है, ये भी शिक्षा उनको जरूर दीजिए। क्योंकि बच्चे तो ना समझ होते हैं, क्या देखना क्या नहीं देखना वो समझते नहीं हैं। तो इसलिए बच्चों को केवल मोबाइल मत पकड़ा दीजिए। अगर आप केवल मोबाइल पकड़ा लेंगे तो वो या तो कार्टून देखेंगे या गेम खेलेंगे तो इससे उनके जीवन का निर्माण नहीं होगा, आंखें भी कमजोर होगी और दिमाग भी कमजोर होगा। तो मोबाइल पकड़ाने के साथ साथ ये भी उनको प्रेरित कीजिए कि बेटा इसमें देखना क्या है, इसमें देखना क्या है, हमें वो चीज़ देखनी और दिखानी है जिससे हमारे जीवन का निर्माण हो। हम एंटरटेनमेंट भी वो करें जिससे हमें एजुकेशन मिले, जिससे हमारे जीवन का निर्माण हो, जिससे हमारे दिमाग का विकास हो, जिससे हमारे जीवन में सद्गुणों का विकास हो। अगर वो हम वो चीज़ देखेंगे, चाहे फिर मोबाइल का यूज़ करें कि टीवी का यूज़ करें या किसी भी चीज़ का यूज़ करें, अगर हम केवल मनोरंजन के लिए उसका यूज़ करेंगे तो आपको क्षणिक खुशी मिल जाएगी, लेकिन आपके जीवन का स्तर कभी ऊपर उठ नहीं पाएगा। जहां आप खड़े हैं जीवन भर वहीं के वहीं खड़े रहेंगे। और अगर हमारे मन में ये सोचोगी कि मैं वो एंटरटेनमेंट करूंगा जिससे मेरा एजुकेशन भी बढ़े, जिससे मेरे जीवन का भी निर्माण हो, मेरे जीवन का विकास हो, अगर इस सोच के साथ, इस बदलाव के साथ, इस परिवर्तन के साथ अगर हम किसी भी चीज़ का यूज करेंगे तो हर चीज़ हमारे लिए वरदान बन जाएगी। जीवन में एजुकेशन की जरूरत तो अंतिम क्षण तक हुआ करती है। यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ पर एजुकेशन तो हो रहा है, जीवन का निर्माण हो रहा है, संस्कारों का निर्माण हो रहा है, ये एजुकेशन ही यहाँ पर दी जा रही है और उसका जीवन भर उपयोग होता है। इसलिए तो हमारे गुरुदेव कहते हैं कि हमें जीवन भर विद्यार्थी बन करके रहना चाहिए, जीवन भर विद्यार्थी बन करके रहना चाहिए। क्यों? ताकि ज्ञान प्राप्ति के द्वार हमारे जीवन में सदा खुले हुए रहे। तो इसलिए अपने जीवन का जो पहला बदलाव है वो क्या है? एंटरटेनमेंट टू एजुकेशन, मनोरंजन की बजाय मानसिक विकास। ये हमारे जीवन में पहला बदलाव, पहला परिवर्तन। इस पर हमें गौर करना चाहिए, हमें भी गौर करना चाहिए और अपने बच्चों को भी इसके प्रति सजग करना चाहिए, इसके प्रति जागरूक करना चाहिए। और दूसरा जो बदलाव हमारे जीवन में आना चाहिए और वो है कि हमें कट्टर बनने की बजाय हमें अच्छा इंसान बनना चाहिए। आज जहाँ पर भी लोग जाते हैं, या तो उसे कट्टर मुसलमान बनाया जाता है, या कट्टर हिंदू बनाया जाता है, या कट्टर ईसाई बनाया जाता है, कट्टर जैन बनाया जाता है। कट्टर इंसान बनाने की बजाय तो हमें अच्छा इंसान बनाने का प्रयास करना चाहिए। एक युवक के भीतर में जिज्ञासा हुई धर्म को जानने की, तो वो चर्च में गया, वहाँ पर पादरी जी मिले और पादरी जी ने उसे शिक्षा दी और कहा कि तू रोज यहाँ पर आया कर, मैं तुझे एक अच्छा ईसाई बना दूंगा। और कहते हैं कि बात युवक के मन में जमी नहीं। फिर वो थोड़े दिनों के बाद मस्जिद में पहुंचा तो वहां पर उसे मौलवी जी मिले और वो रोज उनके पास आने जाने लगा। तो मौलवी जी ने अंत में कहा कि तू अगर रोज यहाँ पर आएगा तो मैं तुझे अच्छा मुसलमान बना दूंगा। फिर उसके बाद जची नहीं। फिर वो किसी तीसरी जगह गया और वो गुरुद्वारे में पहुंचा तो वहां पर गुरु ग्रंथी जी मिले और कहा कि तू रोज अगर यहाँ आएगा तो मैं तुझे अच्छा सिख बना दूंगा। फिर वो मंदिर में गया तो वहां पर पंडित जी मिले और पंडित जी ने भी उसे कहा कि अगर तू यहाँ पर रोज आएगा तो मैं तुझे अच्छा हिंदू बना दूंगा। और फिर वो उपाश्रय में गया, वहां पर उसे मुनि जी मिले और उन्होंने भी उसे अच्छी अच्छी बातें बताई और कहा कि अगर तू रोज यहाँ पर आएगा तो तुझे अच्छा जैन बना दूंगा। फिर वो घूमते घामते संबोधि धाम में आ गया। तो संबोधि धाम में आया और यहाँ पर गुरुजनों से मिला, ललित प्रभु जी, चंद्र प्रभु जी से मिला और उनके प्रवचनों को सुना और रोज आने जाने लगा। फिर उसने पूछा आखिर आप मुझे क्या बनाना चाहते हैं? तो गुरुजी ने कहा कि अगर तू यहाँ पर आएगा तो हम तुझे अच्छा इंसान बना देंगे, हम तुझे अच्छा इंसान बना देंगे। अगर इंसान अच्छा है तो वो जैन है तो भी अच्छी बात है, हिंदू है तो भी अच्छी बात है, मुसलमान, सिख या ईसाई है, कुछ भी है अच्छी बात है। अगर वो सब कुछ है लेकिन अच्छा इंसान नहीं है तो सब गुड़ गोबर हो जाएगा। तो हमें दूसरा जो परिवर्तन हमारे जीवन में आना चाहिए कि हमें अच्छा इंसान, बी अ गुड मैन। गुरुदेव कहते हैं अगर आप गॉड बन सको तो अच्छी बात है, गॉड नहीं बन सको तो कम से कम गुड तो बन ही जाइए। अपने आप को गुड़ जैसा तो बना लीजिए, अपने आप को अच्छा इंसान बना लीजिए। अनेक लोग ये भी सोचते हैं कि हम अच्छे बन जाएंगे तो दूसरे लोग भी हमारे साथ अच्छा व्यवहार करेंगे। ये कोई ज़रूरी नहीं है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। आप इसलिए अच्छे न बने कि लोग भी आपके साथ अच्छा व्यवहार करेंगे। जैसे कोई शाकाहारी है और कोई सांड उसको टक्कर न मारे, ये कोई ज़रूरी नहीं है। आप तो अच्छे इंसान इसलिए बने क्योंकि अच्छे इंसान बनने से ही जीवन का कल्याण संभव है, जीवन का निर्माण संभव है। तो दूसरा बदलाव क्या आना चाहिए? हमें अच्छा इंसान बनने की भावना रखनी चाहिए। मैं अपने जीवन में और कुछ बन पाऊं कि ना बन पाऊं, पर अच्छा इंसान तो जरूर बन जाऊंगा। अगर आप अच्छे बन जाएंगे तो पत्नी भी आपसे खुश होगी, बच्चे भी आपसे खुश होंगे, घरवाले भी आपसे खुश होंगे और पड़ोसी भी खुश होंगे और जहां पर आप जाएंगे सब लोग आपसे खुश होंगे। और अगर आप अच्छे इंसान नहीं बनेंगे तो कोई आपसे खुश नहीं हो पाएगा। मैं रतन टाटा जी की बात बताना चाहूँगा। जब ताज होटल में आग लग गई थी, जब ताज होटल में आग लग गई थी और वहां पर आतंकवादियों का हमला हो गया था। लेकिन आपको जानकर के ये आश्चर्य होगा कि ऐसी स्थिति होने के बावजूद भी वहां का कोई कर्मचारी वहां से भाग के नहीं गया। वहां का कोई भी कर्मचारी वहां से भाग करके नहीं गया। जब इसकी रिसर्च की गई तो पता चला कि वहां पर जो भी कर्मचारी काम करते हैं, जो भी स्टाफ काम करते हैं, जो भी मैनेजर काम करते हैं, उनको सबसे पहले एक ही शिक्षा दी जाती है कि यहाँ पर जो भी आता है वही हमारे लिए भगवान है। यहाँ पर जो आता है वही हमारे लिए भगवान है, उसकी सेवा ही हमारे लिए सबसे पहला धर्म है, उसकी सेवा ही हमारे लिए सबसे पहला धर्म है। और इसी का परिणाम आया कि ऐसी स्थिति बनने के बावजूद भी उस ताज होटल के जितने भी स्टाफ और कर्मचारी थे उन सबके भीतर में एक ही भावना थी कि यहाँ पर जो भी लोग आए हुए हैं उनकी रक्षा करना सबसे पहला हमारा धर्म है। और बात आपको मैं ये बताना चाहूँगा, ये सब संभव कैसे हुआ, ये सब संभव कैसे हुआ, ये सब उन्होंने अपने मालिक को देख करके सीखा। ये सब उन्होंने अपने मालिक को देख करके सीखा। रतन टाटा जिनकी ये खासियत थी कि ऐसी स्थिति होने के बावजूद भी वहाँ का जितना भी स्टाफ था, जितना भी कर्मचारी था, उन्होंने सबको अपनी ओर से मुआवजा प्रदान किया। और वहाँ उस होटल में जितने भी यात्री आए थे और उनका अगर नुकसान हुआ तो उन्होंने भी उसको मुआवजा अपनी ओर से दिया। और खासियत तो है कि वहाँ पर जो भी लोग घायल हुए थे वो खुद उनके घर जाकर के उनसे मिल कर के आए। जब मालिक इतना महान इंसानियत वाला होता है तो स्टाफ में अपने आप ही इतने महान सद्गुण आ जाया करते हैं। तो दूसरा मैंने निवेदन किया नंबर दो, अपने जीवन में अच्छे इंसान बने। हम खूबसूरत तो दिखना चाहते हैं, पर खूबसूरत बनना, अच्छा बनना क्या चाहते हैं? याद रखिएगा, खूबसूरत बनना अच्छी बात है, पर अच्छा इंसान बनना तो सबसे बड़ी खूबसूरत बात है। पर अच्छा इंसान बनना तो सबसे खूबसूरत बात है। और जो मैं तीसरा निवेदन करना चाहूँगा और वो ये है कि नंबर तीन, केवल खुद के बारे में सोचने की बजाय अपने देश के बारे में सोचिए, अपने नज़रिए को थोड़ा सा विराट बनाइए, बड़ा बनाइए। याद रखिएगा, ये दुनिया उसी को सैल्यूट करती है जो अपने देश के बारे में सोचा करते हैं। अगर आप केवल खुद के बारे में सोचेंगे तो मरने के बाद आपके अलावा आपको कोई याद रखने वाला नहीं है। अगर आप घर वालों के लिए सोचेंगे तो दो बच्चों के अलावा कोई याद रखने वाला नहीं है। लेकिन अगर आप शहर वालों के लिए भी सोचेंगे तो याद रखिएगा, आपके जाने के बाद पूरा शहर आपको याद रखेगा। तो आप खुद सोचिए कि आप क्या चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं। जैसे आज हम भगत सिंह का नाम लेते हैं तो हमारी छाती चौड़ी हो जाती है, महात्मा गांधी का नाम लेते हैं तो हम गर्व से भर जाते हैं। महावीर या बुद्ध का नाम लेते हैं तो हमारे भीतर में श्रद्धा और भक्ति भाव पैदा हो जाता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने खुद के लिए नहीं सोचा, उन्होंने प्राणी मात्र के लिए सोचा, देश के लिए सोचा, इतना विराट नजरिया अपने जीवन में लेकर के आए, इसीलिए आज उनको सभी सलाम करते हैं। इसलिए याद रखिएगा, इस दुनिया में मरते तो सभी है, लेकिन जीता तो कोई कोई है। मरते तो सभी है, लेकिन जीता कोई कोई है, और जीता वही है जो अच्छे काम करता है। हमें ऐसे काम करने चाहिए कि हमें जीते जी भी जो हमारी याद दिलाए और जाने के बाद भी हमारी याद दिलाए। तो हमें अपने जीवन में इतना बड़ा सोच और इतना बड़ा नजरिया लेकर के आना चाहिए। हमारे भीतर में भावना होनी चाहिए कि मैं कम से कम 2000 घरों का पेट तो जरूर भरूंगा, कम से कम 2000 लोगों के घर का पेट जरूर भरूंगा। जो लोग इतना बड़ा नजरिया लेकर के चलते हैं तो उनके जीवन में 2000 घरों का पेट भरने की व्यवस्था भी होनी शुरू हो जाती है। जो केवल खुद के बारे में सोचता है, अपने बीवी बच्चों के बारे में सोचता है, तो केवल 4 लोगों का ही पेट भर पाता है, ज़्यादा लोगों का पेट नहीं भर पाता है। लेकिन जो अपना नज़रिया बड़ा लेकर के चलता है कि नहीं, केवल मुझे अपने घर वालों का ही पेट नहीं भरना है, वरन दूसरे लोगों का भी पेट भरना है, तो मान कर चलिए उनकी व्यवस्था भी अपने आप होनी शुरू हो जाती है। जैसे आज जितनी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां चल रही है और वहाँ पर हजारों घरों का गुजारा चल रहा है, वहाँ उनकी व्यवस्था होती है कि नहीं होती है? होती है। बड़ी सोच का जादू अपने आप ही बड़ा होना शुरू हो जाता है। तो इसलिए अपने जीवन में हमेशा देश के बारे में सोचिए, बड़ा सोचिए। कितनी गजब की बात है, हम टीका टिप्पणी करनी हो तो तुरंत कर देते हैं, किसी भी नेता के बारे में बोलना हो तो तुरंत बोल देते हैं वो ऐसा है, वो ऐसा, वो ऐसा है। और तो इस भारत में बोलने वालों की तो संख्या ज़्यादा है और करने वालों की संख्या कम है। बोलने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा है। एक बार क्या हुआ, एक दुबई का कुत्ता भारत में आया। दुबई का कुत्ता भारत में आया तो भारत वाले कुत्ते ने उसे देखा, बहुत सुंदर, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट। उसको बड़ा आश्चर्य हुआ कि ये भारत में क्यों आया। तो उसने पूछा कि तू भारत में क्यों आया, तू कहाँ का है? उसने कहा मैं दुबई का हूँ और भारत में रहने के लिए आया हूँ। तो उसे और बड़ा आश्चर्य हुआ कि वहाँ तो और ज़्यादा अच्छी फैसिलिटी है, अच्छी व्यवस्था है और यहाँ पर। तो उसने कहा कि वहाँ पर कोई कमी नहीं है, सब व्यवस्थाएं हैं, सब ऐसो आराम है, लेकिन क्या बताऊँ, जितनी भौंकने की आज़ादी भारत में उतनी भौंकने की आज़ादी और कहीं नहीं है। तो यहाँ पर दूसरों के बारे में टीका टिप्पणी करने वाले तो बहुत हैं, लेकिन करने वाले कम हैं। तो हमें दूसरों की टीका टिप्पणी करने की बजाय अपने खुद के जीवन से आदर्श पेश करने की कोशिश करनी चाहिए और इस देश के बारे में हम कुछ कर गुजर जाएं, ऐसी मानसिकता हमारे भीतर में होनी चाहिए। तो अगर ये तीन परिवर्तन हमारे जीवन में आते हैं, नंबर एक एंटरटेनमेंट टू एजुकेशन, मनोरंजन से मनोविकास। नंबर दो कट्टर बनने की बजाय अच्छे इंसान। और नंबर तीन खुद के बारे में केवल सोचने की बजाय देश के बारे में सोचने की मानसिकता। ये तीन बदलाव अगर हमारे जीवन में आते हैं तो हम अपने जीवन को धन्य करने में सफल हो जाते हैं। कुछ कर गुजरने के लिए मौसम नहीं, मन चाहिए, साधन तो सभी जुट जाएंगे, बस केवल संकल्प धन चाहिए, केवल संकल्प धन चाहिए।